बंटी अपने नए दोस्त के साथ स्कूल देखने के लिए चला जाता है। सिक्योरिटी अंकल, हमें अंदर जाने दें, हमने स्कूल देखना है।
अरे बेटा, तुम तो यहाँ पर पढ़ते हो, फिर तुम्हें स्कूल क्यों देखना है? कल जब स्कूल खुलेगा तो आकर देख लेना ना।
नहीं नहीं, मैंने नहीं देखना। ये जो मेरे साथ है ये अभी यहाँ पर नया आया है और इसने स्कूल में दाखिला लेना है, इसे पहले मैं दिखाने के लिए आया हूँ बस।
ठीक है ठीक है, लेकिन ज़्यादा देर मत लगाना। और बच्चे तुम बहुत अच्छे तरीके से स्कूल देख लेना, उम्मीद करता हूँ तुम्हें पसंद आएगा ये।
शुक्रिया अंकल, वैसे आप बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। फिर सिक्योरिटी गार्ड बंटी और उसके दोस्त को स्कूल में जाने की इजाज़त दे देता है। अरे यार, तुम्हारे स्कूल में कोई डंडे तो नहीं मारता ना, या टीचर सज़ा तो नहीं देती ना? नहीं नहीं, ऐसा तुमसे किसने कह दिया? हालांकि कोई टीचर भी बच्चों को सज़ा देती है। हाँ हाँ देती है, हमारी टीचर देती है, वो बहुत ज़्यादा बुरी थी। क्या मतलब, यहाँ पर तो सब टीचर एक दूसरे के दोस्त बनकर रहते हैं, वो बच्चों को कभी भी नहीं मारते, हालांकि सब बच्चों से प्यार से बात करते हैं। तुमने मुझे अपना नाम नहीं बताया, तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम चीकू है। बंटी, क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? अरे यार, तुमने मुझसे अब पूछा है, मैं तो तुम्हारा काफ़ी देर से दोस्त बन गया था जब तुमने मुझसे बातें करना शुरू की थी। ओ अच्छा, आज तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, आज पहली बार मुझे एक चिड़िया का बेटा अपना दोस्त बनाने को मिला है। चीकू, मुझे ये बताओ, यहाँ पर कितनी फीस लेते हैं एक बच्चे की? अरे दोस्त, यहाँ पर कोई फीस नहीं लेते। सबसे अच्छी बात तो ये है, यहाँ के लोग सब बच्चों को अलग-अलग नौकरियाँ खुद ही दिलवा देते हैं। क्या मतलब, बेशक जैसा भी पढ़ो नौकरी खुद ही दे देंगे वो लोग। नहीं नहीं, तुम्हें मालूम है ये जंगल बहुत ज़्यादा कामयाब है, यहाँ के टीचर बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, वो बच्चों के दोस्त बनकर रहते हैं, उनकी तमाम मुश्किल में उनकी मदद करते हैं। तो मैं अपनी मम्मा को कल ही लेकर आता हूँ, यहाँ पर बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, हम दोनों एक ही क्लास में बैठा करेंगे।
बंटी खुशी-खुशी अपने घर वापस चला जाता है और ranochidiya को जाकर सारी बात बता देता है।
अरे बेटा, ये तो बहुत अच्छी बात है, देखो तुम्हें तुम्हारी पसंद का स्कूल आखिरकार मिल ही गया। कल जाकर तुम्हारे टीचर से तुम्हारे बारे में बात कर लेती हूँ मैं।
उस रात बंटी बहुत ज़्यादा खुश था, उसे बहुत बेसब्री से इंतज़ार था आखिर सुबह कब होगी और वो कब अपने स्कूल जाएगा।
जल्दी जल्दी सारा सबक याद कर लेता हूँ। इस स्कूल में मेरी टीचर बहुत अच्छी मिलने वाली है। टीचर को सारा सबक सुना दूंगा, टीचर मुझसे बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगी। अगली सुबह ranochidiya बंटी के स्कूल में चली जाती है। वहाँ के टीचर बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। सर, मैं अपने बेटे का एडमिशन आपके स्कूल में करवाना चाहती हूँ, बताएं आप कितने पैसे लेंगे?
आ, पैसों को छोड़ो बहन, पहले ये बताओ आपका बेटा मुझे नज़र नहीं आ रहा, उसे तो बुलाओ ना।
मेरे बेटे को स्कूल में आने की इतनी ज़्यादा खुशी थी, वो तो पहले ही जाकर क्लास में बैठ गया है।
अच्छा, मैं उससे खुद ही जाकर मिल लूँगा। आपको अपने बेटे की फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम उसे बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाएंगे।
फिर भी मुझे बता दे माहाना कितने रुपए खर्च आया करेगा मेरे बेटे का, ताकि मैं पैसे जमा करना शुरू कर दूँ ना।
कोई खर्च नहीं है, इस स्कूल में हम बच्चों से कोई फीस नहीं लेते, बच्चों को खूब अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं, तमाम काम उनके हम खुद ही कर लेते हैं।
शुक्रिया सर, लेकिन अभी मुझे घर जाना होगा। आप मेरे बेटे का खूब अच्छे तरीके से ध्यान रखना। फिर ranochidiya अपने घर वापस चली जाती है और स्कूल टीचर जल्दी से बंटी के पास चले जाता है।
तो बच्चों, ये हमारे स्कूल में बंटी आया है। ये एक बहुत होनहार बच्चा है, इसे तमाम चीज़ों का मालूम है।
सर जी, क्या अब ये हमारे साथ पढ़ा करेगा?
हाँ बच्चों, और आप लोगों ने इसे अपना बहुत अच्छा दोस्त बना लेना है, क्योंकि इस स्कूल में जो भी आता है वो एक दूसरे का अच्छा दोस्त बन जाता है।
ये हमें एक और नया दोस्त मिल गया, हम बहुत खुशकिस्मत हैं। उस दिन के बाद से बंटी बहुत दिल लगाकर मेहनत करने लगा था। अब तो उसे स्कूल जाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता था। उसे बहुत अच्छे टीचर भी मिल गए थे। इस तरह काफ़ी ज़्यादा सारा अरसा गुजर जाता है। अब बंटी और उसके तमाम दोस्त बड़े हो गए थे।
अरे बंटी, देखो कितनी जल्दी वक्त गुजर गया। अब हम सब बहुत बड़े-बड़े हो गए हैं, अब हमें अपना अपना काम करना होगा। हाँ मेरे दोस्त, अब अलग होने का वक्त आ गया है, लेकिन हम दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं, हम दोनों हमेशा बहुत अच्छे दोस्त बनकर रहेंगे। बंटी, मैंने कभी नहीं सोचा था मुझे तुम्हारे जैसा एक इतना अच्छा दोस्त मिलेगा जो मेरे हर बुरे वक्त में मेरे साथ खड़ा होगा। चीकू, तुम भी बहुत ज़्यादा अच्छे हो, तुमने भी मेरी बहुत ज़्यादा मदद की है, लेकिन अभी हमें अपने मुस्तकबिल पर फोकस करना होगा।
बंटी और चीकू अपने अपने कामों में लग जाते हैं और उन्हें बहुत अच्छी अच्छी नौकरियां भी मिल जाती हैं।
माँ, मुझे पुलिस की नौकरी मिल गई है, अब मैं एसएचओ बन गया हूँ एक पूरे थाने का।
अरे वाह वाह मेरे बेटे, मुझे तुम पर फख्र है।
माँ, अभी मुझे जाना होगा, एक ऐसा केस आया है कि टीचर ने बच्चे का सर ही फाड़ दिया है। अभी मुझे जाना होगा और देखना होगा ऐसी कौन सी टीचर है वो।
जाओ मेरे बच्चे और कामयाब होकर लौटना और उस टीचर को ज़रूर पकड़ लेना जो बच्चों पर इतना बुरा जुल्म करते हैं। फिर बंटी अपनी बड़ी सी गाड़ी में बैठकर दूसरे जंगल की तरफ रवाना हो जाता है।
अरे पुलिस सर, शुक्र है आप आ गए। यहाँ पर एक टीचर है जिसने बच्चे पर इतना बुरा जुल्म किया कि उसे जान से ही मार दिया है। लेकिन मैंने तो सुना था यहाँ पर बच्चे का सर फाड़ दिया है, सर फाड़ने वाली टीचर कहाँ पर है? एसएचओ साहब, जिस टीचर ने सर फाड़ा था बच्चे का, वो बच्चा ही मर गया है। आप उस टीचर को पकड़कर जेल में डाल दें।
जब बंटी टीचर को अरेस्ट करने के लिए क्लास में जाता है तो टीचर वही होती है जो बचपन में बंटी पर भी जुल्म किया करती थी।
टीचर, आप, आप यहाँ पर हैं और आप अभी तक यहाँ पर हैं?
कौन हो तुम और मुझे कैसे जानते हो? तुम तो एसएचओ हो ना?
मैं बंटी हूँ जिसे आपने बचपन में क्लास से बाहर निकाल दिया था। एक बार मेरे पास किताबें नहीं थी और दूसरी बार एलिफेंट के स्पेलिंग मैंने ठीक सुनाए, लेकिन आपने गलत कहकर मुझे क्लास से बाहर निकाल दिया था।
तो अब यहाँ पर क्या करने के लिए आए हो? चले जाओ यहाँ से, दफा हो जाओ।
अब मैं आपकी कोई बात नहीं सुनूंगा। जो बच्चों पर जुल्म करते हैं कानून उन्हें जेल में डाल देता है और मैं भी अब कानून हूँ, मैं आपको जेल में डाल दूंगा।
बंटी टीचर को अरेस्ट कर लेता है और उसे एक जेल में डाल देता है।
तो मेरा टीचर के लिए बस यही मैसेज है, बच्चों पर जुल्म मत किया करें। बच्चों को बच्चे इसीलिए कहा जाता है क्योंकि उन्हें समझ नहीं होती। छोटे बच्चों पर जुल्म करना बहुत बुरी बात होती है।
subscribe. जंगल में ईद आने वाली थी। सब परिंदे बहुत ही ज़्यादा खुश थे और उसी जंगल में रहने वाली ranochidiya बहुत ही ज़्यादा गरीब थी। माँ, ईद आने वाली है, हमें भी नए कपड़े दिलवा देना, सब परिंदों ने नए कपड़े ले लिए हैं। हाँ माँ, और मिठाइयाँ, सवैयाँ, खीर सब परिंदे खाते हैं, बस हम ही नहीं खाते, हम भी कब खाएंगे? अरे मेरे बच्चों, परेशान क्यों होते हो? मैं तुम्हें खिला दूंगी ना। अभी ईद आने में कुछ दिन तो बाकी हैं, मैं तुम्हारे लिए नए कपड़े भी लेकर आऊंगी और तुम्हारी तमाम ख्वाहिशात को पूरा भी करूंगी। माँ, और हमारी ईदी, क्या आप हमें ईदी भी देंगी? अरे हाँ हाँ, सब कुछ दूंगी, अभी ईद तो आ जाने दो ना।
ranochidiya अपने बच्चों को इतना कहने के बाद जंगल की तरफ रवाना हो जाती है।
अब मैं अपने बच्चों की ख्वाहिशात को कैसे पूरा करूं? उन्हें नए कपड़े भी लेकर देने हैं। अरे हाँ, हरियाली बहन के पास जाती हूँ और उसे कुछ पैसे ले लेती हूँ, फिर कुछ ही दिनों बाद उसके पैसे उतार दूंगी मैं।
बस इतना सोचने के बाद ranochidiya जल्दी से हरियाली तोती के पास चली जाती है।
अरे रानो, तुम्हारा यहाँ पर कैसे आना हुआ? बस वैसे ही यहाँ से गुजर रही थी तो आपकी आवाज़ें आई तो सोचा आपसे मिल लेती हूँ। एन सही वक्त पर आई हो, ये देखो मैं अपने लिए नए जोड़े लेकर आई हूँ, बताओ कैसे लगे तुम्हें? अरे वाह वाह, ये तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, मुझे ये जोड़े बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं। अच्छा अच्छा ठीक है, अब मेरे जोड़े मुझे वापस करो। हाँ हाँ हरियाली बहन ये लें, और आप ये तो बताएं आप कितने जोड़े लेकर आई हैं? मैं, मैं अपने लिए पांच जोड़े लेकर आई हूँ और अपने दोनों बच्चों के लिए दस दस जोड़े लेकर आई हूँ। पर इतने जोड़ों का क्या करना है, ईद तो बस तीन दिनों की होती है ना? हाँ होती तो तीन दिनों की है, लेकिन एक एक दिन में मैं दो दो सूट पहनूंगी। हरियाली बहन मुझे आपसे कुछ पैसे उधार चाहिए, आप मुझे पैसे दे दे, मैं आपकी उधार उतार दूंगी बाद में। क्या मतलब पैसे चाहिए? ऐसे मुंह फाड़कर मुझसे पैसे मांग रही हो, पैसे भी कोई मांगने वाली चीज होती है? अरे हरियाली बहन मैं मजबूर हूँ, मैंने अपने बच्चों के लिए कपड़े खरीदने हैं, मेरे पास पैसे नहीं हैं और वैसे भी मैं उधार ही मांग रही हूँ ना। मुझे पता है तुम्हारी औकात कितनी है, तुम मुझे मेरे पैसे कभी भी वापस नहीं कर सकती और मैं तुम्हें एक रुपया भी नहीं दूंगी। हरियाली बहन आपके पास तो इतने ज़्यादा सारे पैसे हैं, आपने अपने लिए पांच और अपने बच्चों के लिए दस दस सूट बनाए हैं, मेरे बच्चों का भी तो हक है, उन्हें भी एक एक सूट पहनने का तो हक है, आप मुझे पैसे दे देना। तो मुझे क्यों बता रही हो? मैं क्या उनकी माँ हूँ जो उन्हें सूट ले लेकर दूंगी? तुम हो उनकी माँ और उनके लिए मेहनत तुम खुद ही करो।
बस इतना सुनने के बाद ranochidiya बेचारी चुपचाप वहां से चली जाती है।
अरे आज तो हरियाली बहन ने भी मुझे पैसे नहीं दिए, अब तो मैं किससे मांगूं, मुझे कोई भी पैसे नहीं देगा।
फिर ranochidiya बेचारी जंगल में यहाँ वहाँ मारी मारी फिर रही थी कि रास्ते में उसे गोरी कौवी मिल जाती है।
अरे रानो बताओ कैसी तैयारियां चल रही हैं तुम्हारी, बच्चों के कपड़े सिलाई हो गए या नहीं हुए?
अरे नहीं गोरी बहन, मेरे पास पैसे ही नहीं हैं, मैं अपने बच्चों के नए कपड़े कैसे खरीदूं?
अरे चिड़िया, तुम कैसी माँ हो, अपने बच्चों को नए कपड़े नहीं दोगी ईद पर पहनने के लिए? देना तो चाहती हूँ पर कोई मुझे उधार ही नहीं देता। आप मुझे उधार दे दे, मैं आपके पैसे उतार दूंगी। अरे चिड़िया, मेरे पास तो पैसे होते ही नहीं, लेकिन मैं कालू कौवे से पूछकर बताऊंगी ना तुम्हें। गोरी बहन, आपका बहुत बड़ा एहसान होगा, आप मुझे उधार लेकर दे देंगी। फिर गोरी कौवी जल्दी से कालू कौवे के पास जाती है। अरे कालू, मुबारक हो, तुम्हारे खेत का काम करने के लिए एक मुर्गा मिल गया है।
क्या बात कर रही हो गोरी, कोई मेरे खेत का काम क्यों करेगा? ये तो मेरी ही जिम्मेदारी है ना।
ranochidiya को कुछ पैसे उधार चाहिए, तुम ऐसा करो उसे कहना मेरे खेत का काम कर दे और तुम उसे पैसे दे दोगे।
पर तुम्हें मालूम है ना गोरी, मेरे पास कोई पैसे नहीं है, मैं उसे पैसे नहीं दे सकता।
अरे मेरे पागल कालू, तुम्हें इतनी सी बात समझ में नहीं आती। तुम चिड़िया से अपने खेत का सारा काम करवाओ, लेकिन उसे एक रुपया भी मत देना।
अच्छा, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो ना, मुझे मेहनत करने की ज़रूरत होगी और वो गरीब चिड़िया अब तो बहुत मजबूर है और मेरा सारा काम भी कर देगी।
शुक्र है तुम्हें कुछ तो समझ आया। आप जल्दी से जाओ चिड़िया के पास और उसे कहो वो तुम्हारा काम करे। फिर कालू कौवा जल्दी जल्दी ranochidiya के पास जाता है। अरे कालू भाई, आप आ गए, आप मेरे लिए पैसे लेकर आए हैं ना?
चिड़िया, मैं कोई पैसे नहीं लेकर आया, तुम मेरे खेत का काम करो, उसके बदले में मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा।
कालू भाई, ईद आने वाली है, मैंने ईद की तैयारियां भी करनी है, आप बाद में मुझसे काम करवा लेना ना।
नहीं नहीं, जब तक तुम मेरा काम नहीं करोगी तब तक मैं तुम्हें कोई पैसे नहीं दूंगा।
अच्छा चलो ठीक है कालू भाई, मैं कल सुबह से ही आपके खेत में जाकर आपके हिस्से का सारा काम कर दूंगी, लेकिन याद रखना मुझे मेरे पैसे चाहिए।
अरे उसकी फिक्र मत करो, मैं तुमसे वादा करता हूँ तुम्हारे सारे पैसे तुम्हें दे दूंगा ईद की चांद रात को।
फिर इतना कहने के बाद कालू कौवा खुशी-खुशी अपने घर वापस चला जाता है।
अरे गोरी, तुमने तो कमाल ही कर दिया, वो गरीब चिड़िया मेरी बातों में आ गई है और मेरे खेत का काम करने के लिए मान भी गई है।
देखो, इस तरह गरीब लोगों का फायदा उठाया जाता है। अब वो तुम्हारे हिस्से का काम भी करेगी, लेकिन उस बेचारी को क्या मालूम, उसे तो कुछ मिलने ही नहीं वाला।
बहुत मजा आएगा चांदनी रात को जब वो सब परिंदों के मुंह देख रही होगी कि उसके कब पैसे आएंगे और कब वो शॉपिंग करने के लिए जाएगी।
अगले दिन ranochidiya सुबह सवेरे उठकर कालू कौवे के खेत में जाती है और वहां पर खूब ज्यादा मेहनत से काम करती है। अरे ये तो बहुत ही ज्यादा मेहनत का काम है, सच में कालू भाई बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं। शाम को थक हार कर ranochidiya जब अपने घर वापस जा रही थी तो वहां पर कालू कौवा आ जाता है।
अरे रानो, कहाँ जा रही हो? रुको तो।
क्या हुआ कालू भाई, अब तो बहुत देर हो गई है, मेरे बच्चे भी घर में अकेले हैं, मुझे जाने देना।
तुमने ये सारा काम मुकम्मल करना है, अब तुम दिन रात मेहनत करोगी तभी तुम्हें तुम्हारे पैसे दूंगा मैं।
पर अभी तो मुझे जाना होगा, मेरे बच्चे सुबह से भूखे हैं, मैंने उन्हें खाना भी तो बना कर देना है, कल से कुछ करती हूँ मैं। इतना कहकर ranochidiya अपने बच्चों के पास जाती है। माँ, आज आप बहुत देर से आई हैं, हमने आपको बहुत ज़्यादा याद किया। हाँ माँ, मुझे बहुत ज़्यादा भूख भी लग रही है। आप रोज़ाना हमें वक्त पर खाना देती थी, लेकिन आज हम दोनों भूखे रह गए हैं। क्या करूं बच्चों, मुझे माफ़ करना, लेकिन तुम्हारी ख्वाहिशात पूरे करने के चक्कर में ही मैं देर से आई हूँ ना। फिर ranochidiya जल्दी जल्दी अपने बच्चों को खाना बनाकर देती है और दोनों बच्चे पेट भरकर खाना खाते हैं और आराम से सो जाते हैं।
अरे जग्गू बेटा, जल्दी आ जाओ, ईद की तैयारियों के लिए चीज़ें भी तो लेकर आनी है ना।
आ रहा हूँ, थोड़ी देर सब्र भी कर लो। एक तरफ ranochidiya जहां अपने बच्चों के लिए मेहनत कर रही थी, वहीं दूसरी तरफ कालू kauwa अपने बच्चों के साथ ईद की शॉपिंग कर रहा था। इसी तरह कई दिन गुजर जाते हैं।
अरे गोरी, आज तो चांदनी रात है और ranochidiya ने खूब ज़्यादा मेहनत की है, अब तो वो मुझसे पैसे मांगने के लिए ज़रूर आएगी।
आ जाने दो, हम क्या उससे डर कर बैठे हैं या हमने उसकी कोई उधार ली हुई है जो हम उसके पैसे वापस करेंगे। चलो बच्चों, आज तो तुम्हें शॉपिंग करवा कर लेकर आऊंगी, अभी मैं कालू भाई से पैसे ले आती हूँ। हाँ माँ, मैंने गुड़िया भी लेनी है, सब परिंदे गुड़िया भी लेते हैं ईद वाले दिन। माँ, मैंने गाड़ी भी लेनी है क्योंकि मेरे सारे दोस्तों के पास ईद वाले दिन गाड़ी और बंदूक भी होती है। अच्छा चलो ठीक है, अभी मुझे पैसे तो लेकर आने दो ना। फिर ranochidiya जैसे ही कालू कौवे के पास जाती है, कालू kauwa गुस्से में ranochidiya से पूछता है,
क्या करने के लिए आई हो मेरे घर रानो? चुपचाप यहाँ से चली जाओ।
कालू भाई, आप मुझसे ये कैसे बात कर रहे हैं और आपने मेरे पैसे भी तो देने हैं, आप मुझे मेरे पैसे दे दें, मैं यहाँ से चली जाऊंगी।
नहीं नहीं, मैं तुम्हें कोई पैसे नहीं देने वाला। मैंने तुमसे झूठ बोला था कि तुम मेरी ज़मीन पर काम करो, मैं तुम्हें पैसे दूंगा।
ये कोई मजाक की बात नहीं है, आप मुझे मेरे पैसे दे दें, मैंने अपने बच्चों को ईद की शॉपिंग करवानी है, आज वो दोनों बहुत ज़्यादा खुश हैं।
हैं तो हैं, वो तुम्हारे बच्चे हैं और उनकी खुशी तुम खुद ही जानो, मुझे आकर क्यों बता रही हो?
कालू भाई, आप तो बहुत तेज निकले, आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, मैंने दिन रात मेहनत की आपके खेत पर कि मुझे पैसे मिलेंगे।
तुम तो लालची हो चिड़िया, लालची, और लालची लोगों को लालच की सजा जरूर मिलती है जो अब तुम्हें मिल रही है।
कालू भाई, मैं आपको बहुत अच्छा समझती थी, लेकिन अब मुझे पता चल गया है आप बहुत बुरे हैं। अभी वक्त मेरा बुरा है, लेकिन कल को जब आपका वक्त बुरा आएगा तो मैं भी आपकी कोई मदद नहीं करूंगी।
ए काली जुबान वाली चिड़िया, अब चुपचाप यहाँ से दफा हो जा, वरना तुझे धक्के मार मार के अपने घर से निकाल दूंगा मैं।
फिर ranochidiya बेचारी उदास होकर जंगल में जाकर अकेली बैठ जाती है। भैया मेरी गुड़िया आएगी, मैं तो बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। इतने सालों से मैं सोच रही थी एक गुड़िया लूँ, लेकिन मम्मा के पास पैसे नहीं थे। हाँ, और मेरी गाड़ी भी आ जाएगी, हम दोनों अपनी दोनों चीज़ों के साथ मिलकर खेला करेंगे। मेरे बच्चे आज कितने ज़्यादा खुश हैं कि मम्मा उनके लिए चीज़ें लेकर आएंगी। मेरे बच्चों, मेरे पास पैसे नहीं हैं, मैं तुम्हें कैसे बताऊं, कालू भाई ने मेरे साथ धोखा कर लिया है। उदास ranochidiya जंगल में अकेली बैठी थी कि अचानक एक अच्छी परी नमूदार हो जाती है।
अरे चिड़िया, क्यों रो रही हो तुम? मुझे बताओ, मैं तुम्हारे तमाम मसाइल को हल कर दूंगी।
परी, कालू भाई ने मुझसे सारे खेत का काम करवाया और कहा कि वो मुझे पैसे देंगे, लेकिन अब मुझे कोई पैसे नहीं दे रहे। मैंने अपने बच्चों के लिए ईद की शॉपिंग भी करनी थी।
बस इतनी सी बात, इतनी सी बात पर तुम्हें नहीं रोना चाहिए चिड़िया, तुम्हें हिम्मत से काम लेना होगा।
परी, अब मुझ में कोई हिम्मत नहीं रही। मैंने इतनी ज़्यादा मेहनत की, मुझे मेरी मेहनत का फल भी नहीं मिला।
मैं तुम्हें तुम्हारी मेहनत का फल देने के लिए आई हूँ। अब तुम जल्दी से अपने घर के दरवाजे के पास जाओ, वहाँ पर देखोगी तो तुम्हें बहुत से इनामात मिलेंगे।
फिर ranochidiya खुशी-खुशी अपने घर के दरवाजे के पास जाती है तो वहाँ पर बहुत से इनामात पड़े होते हैं। अरे वो परी तो सच कह रही थी, अब इन सबको उठाकर अपने घर ले जाती हूँ। मेरे बच्चे ये सब देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे।
ranochidiya अपने बच्चों के साथ मिलकर जब सारे इनामात को खोलती है तो उनके अंदर खूबसूरत गुड़िया, गाड़ी, बंदूक, कपड़े, हर चीज़ निकल आती है।
अरे ये तो बहुत ही ज़्यादा और खूबसूरत चीज़ें हैं। अब तो मेरे बच्चे खूब मज़े से ईद मनाएंगे दूसरे परिंदों की तरह।
फिर अगली सुबह सब परिंदे बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, सब एक दूसरे को ईद मुबारक कह रहे होते हैं।
अरे हरियाली बहन, तुम्हें बहुत बहुत ईद मुबारक हो। हाँ गोरी बहन, तुम्हें भी ईद मुबारक हो। चलो अब दूसरे परिंदों से भी जाकर मिल लेते हैं। अब्बू ईद मुबारक, मुझे कुछ पैसे तो दे दो ना ईदी के तौर पर।
अरे हाँ हाँ ये लो बेटा पैसे, अब जाओ और अपने दोस्तों के साथ खूब मजे से ईद मनाओ।
अरे अब्बू, ये पैसे तो बहुत ही कम है, आप मुझे ज़्यादा सारे पैसे देना। आपने मुझसे वादा किया था कि ईद पर आप मुझे सबसे ज़्यादा ईदी देंगे।
अरे बेटा अभी ये तो रखो, मैं तुम्हें बाद में दे देता हूँ ना।
फिर जग्गू कालू कौवे से पैसे लेने के बाद जंगल में एक जगह जाकर अकेला बैठ जाता है। अब आएगा मज़ा, इस पूरे जंगल में सबसे ज़्यादा ईदी मेरी ही होती है और मेरे अब्बू मुझे अपने सारे पैसे दे देते हैं। माँ, क्या अब मुझे भी बाहर जाना होगा दूसरे परिंदों को ईद मुबारक कहने के लिए? हाँ मेरे बच्चे, जाओ सबको ईद मुबारक कहो। माँ, कोई हमसे खुश नहीं होता, ना कोई हमारी मदद करता है। मैं कैसे सबसे ईद मुबारक कहूँ, मुझे सबसे बहुत ज़्यादा डर लगता है। बेटा थोड़ा बहुत हौसला करो, जो डर गया वो मर गया। तुम्हें हिम्मत से काम लेना होगा और जाकर बस सबको ईद मुबारक कह दो, किसी से ईदी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर बंटी जल्दी जल्दी गुड़िया के पास जाता है। गुड़िया चलो देखो ईद का वक्त हो गया है, सब लोग बाहर निकल आए हैं, अब हम लोगों को भी जाना होगा। भैया मैं बाहर नहीं जाऊंगी, पिछली ईद पर मुझे चोर बना दिया था और इस ईद पर पता नहीं मुझे क्या बनाएंगे, मेरा दिल नहीं करता बाहर जाने को। अरे मेरी बहन डरो मत, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, मैं तुम्हारी हिफाजत भी करूंगा। काफ़ी देर तक इनकार करने के बाद आखिरकार गुड़िया बंटी के साथ जाने के लिए तैयार हो जाती है। हरियाली आंटी, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। हाँ हाँ खैर मुबारक खैर मुबारक, लेकिन मुझे ये बताओ तुम लोग मेरे घर में क्या करने के लिए आए हो? आंटी हम चिंटू से मिलने के लिए आए हैं, क्या आप उसे बुला देंगी? हम लोग ईद पर बाहर घूमने के लिए जाएंगे। औकात देखी है तुम लोगों ने बाहर घूमने वाली, और मेरा बेटा तुम्हारे साथ कहीं भी नहीं जाएगा। मैं अपने बेटे को लेकर अपने साथ जंगल में लेकर जाऊंगी। चलो ठीक है आंटी, हम जग्गू के पास जाते हैं।
घर में गोरी कौवी और जग्गू बैठे बातें कर रहे थे।
अरे जग्गू मेरे प्यारे दोस्त, तुम्हें ईद बहुत बहुत मुबारक हो। हाँ, ये नमूने कहाँ से आ गए माँ? मैंने कहा था ना दरवाज़ा बंद कर लो, ये लोग हमारे घर में क्या कर रहे हैं? अरे यार हम तुम्हें ईद मुबारक कहने के लिए आए हैं, हम अभी चले जाएंगे, तुम खैर मुबारक कह दो ना। तुम लोगों को मैं खैर मुबारक कहूँ, मेरी कोई खैर मुबारक नहीं हुई है, तुम लोग यहाँ से दफ़ा हो जाओ। चलो जैसे तुम्हारी मर्जी, वैसे हम लोग बाहर घूमने के लिए जा रहे थे और सोचा तुम्हें भी बुला लेते हैं। तुम लोग तो इतने ज़्यादा गरीब हो ना, तुम्हारे पास कपड़े खरीदने के पैसे थे और तुम लोग मुझे घुमाने के लिए बाहर लेकर जाओगे। मैं तुम लोगों से ज़्यादा अमीर हूँ, मैं हर जगह अकेला जा सकता हूँ।
फिर बंटी और गुड़िया अकेले जंगल में एक जगह जाकर बैठ जाते हैं।
अरे भाई देखो, हमें कोई भी नहीं पसंद करता, क्या हम लोग हमेशा ऐसे ही ईदें मनाते रहेंगे? अरे बहन, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, पर मुझे नहीं मालूम कि वो हमारे बारे में इतना बुरा क्यों सोचते हैं, ना हम इतने बुरे हैं। अब मैं घर जा रही हूँ, मुझे यहाँ पर मज़ा भी नहीं आ रहा, मुझे रोना आ रहा है। अच्छा चलो ठीक है, चलते हैं, लेकिन मैं सोच रहा था जो हमारे पास ज़्यादा सारी गुड़ियाँ हैं उनमें से सब परिंदों के घर एक एक गुड़िया भेज देते हैं। अरे भाई कैसे भेजेंगे, कोई हमें अपने घर बुलाता ही नहीं है, हम उन्हें गुड़िया नहीं देंगे। अरे अरे जो चीज़ें हमारे पास ज़्यादा होती हैं हमें उन्हें दूसरों को दे देना चाहिए ना, वो ऐसे ही बेकार पड़ी रहेंगी तो ख़राब ही हो जाएंगी। ठीक है, अब आप कह रहे हैं तो भेज देते हैं, लेकिन मेरा कोई दिल नहीं कर रहा इन परिंदों के घर कोई भी चीज़ भेजने को। चील चाचा, ईद मुबारक।
अरे खैर मुबारक, खैर मुबारक, इतने दिनों बाद आए हो तुम लोग, कहाँ गुम थे?
वैसे ही आज ईद है तो सोचा आप सबसे मिल लेता हूँ।
ठीक है बेटा, लेकिन अभी मुझे थोड़ा काम है, मैं बाहर जा रहा हूँ, तुम लोग गलत वक्त पर आए हो।
तो ईदी तो दे जाओ ना, हम यहाँ पर ईदी लेने के लिए आए हैं और आप यहाँ से जा रहे हैं।
ये सौ रुपये पकड़ो, अभी मुझे बहुत ज़रूरी काम है, अब तुम यहाँ से चले जाओ।
जग्गू सौ रुपये ईदी पकड़कर चील के घर से बाहर आ जाता है। दिखा दिखा कितने रुपए ईदी मिली, अभी तो तू कह रहा था इतनी ज्यादा ईदी लेकर आऊंगा। अरे यार बस सौ रुपये ईदी मिली है, ये चील बहुत ही ज्यादा कंजूस है, ईद पर भी सौ रुपये ही ईदी देता है। तुम्हें मालूम है हमारे गांव में जो भी हमें सौ रुपये ईदी देता था, हम सब बच्चे उसे पकड़कर खूब जोर जोर से मारते थे और उसके सारे पैसे छीन लेते थे। अच्छा, लेकिन मैं चील को कैसे मारूं, वो तो मुझसे इतना ज़्यादा बड़ा है और मेरे अब्बू को बता दिया उसने, मेरे अब्बू भी मुझे मारेंगे। अरे यार तुम्हारे अब्बू ने तो आज तक तुम्हें कभी मारा ही नहीं है, लेकिन चील को मारने के लिए तुम्हें मेरा साथ देना होगा। ठीक है, अब जल्दी जल्दी चलो मेरे साथ, क्या करना है मुझे बताओ तो एक बार। ये देखो, ये दो डंडे हैं, हम इन दोनों डंडों के साथ चील पर हमला कर देंगे। तुम चील को पहले जाकर खूब जोर जोर से मारना शुरू कर देना और पीछे से आकर मैं मारना शुरू कर दूंगा। बेवकूफ जग्गू अपनी दोस्त की बातों में आ जाता है और जैसे ही चील अपने पैसे लेकर घर से बाहर आता है, जग्गू बड़ा सा डंडा लेकर चील के पास चले जाता है।
अरे बेटा, गुल्ली डंडा गुल्ली डंडा भी मैं नहीं खेलूंगा, तुम यहाँ से जाओ, मैंने तुम्हें कहा है ना मुझे बहुत ज़रूरी काम है।
मैं कोई गुल्ली डंडा नहीं खेलने आया, मैं तुम्हारे साथ खेलने के लिए आया हूँ। मैं आज तुम्हें इतनी जोर जोर से मारूंगा कि अगली ईद पर तुम मुझे एक हजार रुपये से कम ईदी कभी भी नहीं दोगे।
ये क्या कह रहे हो? मेरा रास्ता छोड़ो, मुझे बहुत ज़रूरी काम है।
जग्गू अकेला बड़ा सा डंडा लेकर चील को जोर जोर से मारना शुरू कर देता है। आखिरकार चील को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो जग्गू को अपने पंजों से जख्मी कर देता है। आह, अब मजा आया। इसने मुझसे ज्यादा ईदी कैसे ले ली? चील ने इसे सौ रुपये कैसे दे दिया? अब इसे मजा आएगा। उधर चील जग्गू को जख्मी कर कर वहां से चला जाता है। आ, इतनी जोर जोर से मार दिया इस चील ने। मेरे दोस्त ने भी मेरा साथ नहीं दिया। कहाँ चला गया वो? उसे तो मैं छोड़ूंगा नहीं। अरे यार, क्या हो गया तुम्हें? मैंने कहा था जब मैं इशारा करूं तभी तुमने मारना शुरू करना है, लेकिन तुम मुझसे पहले ही शुरू हो गए। मुझे डंडा तो लेकर आने दे देते ना। अरे यार, बड़ी जोर जोर से मारा है। अब मुझे ले जाओ कहीं इससे पहले कि मैं मर जाऊं। चलो यहीं पर पड़े रहो, तुम इतने ज्यादा वजनी हो। मैं तुम्हारे अब्बू को बुलाकर ले आता हूँ, अगर वो आए तो तुम बच जाओगे। पर तुमने मुझे धोखा दिया है। तुमने कहा था तुम मारना शुरू कर देना, मैं पीछे से आगे मारना शुरू कर दूंगा, लेकिन तुमने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया। मेरी जान ही अजाब में डाल दी है। वैसे क्या मैं तुम्हें एक बात बताऊं, तुम्हें ईदी सौ रुपये मिली है और मुझे पचास रुपये मिली थी। मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ था, लेकिन अब मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है। तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। एक बार मुझे ठीक हो जाने दो, फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि मैं हूँ कौन।
बेचारा जग्गू जंगल में अकेला पड़ा रहा और उसका दोस्त उसे छोड़कर वहां से भाग जाता है। शाम को बंटी और गुड़िया जब अपने घर वापस जा रहे थे तो रास्ते में उन्हें जग्गू पड़ा हुआ नजर आ जाता है।
अरे ये तो जग्गू है, ये इतना ज्यादा जख्मी कैसे हो गया? अगर हम इसे डॉक्टर के पास ना लेकर गए तो मर जाएगा। भैया, इसने हमारे साथ बहुत बुरा किया है, मुझे ये अच्छा भी नहीं लगता। हम इसकी मदद बिल्कुल भी नहीं करेंगे। करनी तो होगी, ये बहुत ज़्यादा जख्मी है, इसकी जान भी जा सकती है। बुरा लगता है वो अलग बात है, लेकिन हमें इसकी मदद करनी होगी।
फिर बंटी और गुड़िया जग्गू को उठाकर हॉस्पिटल ले जाते हैं और खूब अच्छे तरीके से जग्गू का इलाज करवाते हैं।
कौन हूँ मैं और यहाँ पर क्या कर रहा हूँ? ये इतनी प्यारी जगह, क्या मैं जन्नत में आ गया हूँ? जन्नत में नहीं आए हो तुम, तुम ज़मीन पर ही हो और ये हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल। अरे बंटी, तुम तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तुम मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आए हो और मेरे सर में इतना दर्द क्यों हो रहा है? ये तो तुम्हें ही मालूम होना चाहिए ना। अब हम यहाँ से जा रहे हैं, अब हम तुम्हारे मम्मा बाबा को यहाँ पर भेज देते हैं, वो तुम्हें खुद ही देख लेंगे।
अरे दोस्त, मत छोड़कर जाओ, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ इतना बुरा किया, लेकिन फिर भी तुम लोगों ने मेरी जान बचाई और जो मेरा अपना दोस्त था उसने मेरी जान लेने की कोशिश की। तुम्हें मैं एक बात बताऊं, दोस्त उसे बनाना चाहिए जो आपकी हर मुश्किल वक्त में आपके साथ खड़ा हो, ना कि आपको छोड़कर भाग जाए। और दोस्त का अंदाज़ा हमेशा मुश्किल वक्त में ही होता है। क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगे? मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ और अपने सारे किए हुए गुनाहों की माफ़ी भी मांगना चाहता हूँ। माफ़ करना, लेकिन मेरी बहन मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, उसके अलावा मैं और किसी को अपना कोई दोस्त नहीं बनाऊंगा।
बस इतना कहने के बाद बंटी अपने घर वापस चला जाता है।
माँ, ये इतनी ज़्यादा सारी गुड़िया है, हम इन गुड़िया को बांट देते हैं, सब परिंदे इन गुड़िया के साथ खेलेंगे, सब बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। अरे वाह, मेरे बच्चों के ख्यालात तो बहुत ही ज़्यादा नेक हैं, तो देर किस बात की है, जाओ इस गुड़िया को सबको बांट दो ना।
फिर बंटी और गुड़िया एक एक बैग बनाकर सब परिंदों के घरों के दरवाजों के आगे रखाते हैं।
भाई, आपने मेरी बहुत मदद की है, आपने मुझे बताया कि डर कर रहना ज़रूरी नहीं है, इंसान को हिम्मत से काम लेनी होती है। अरे हम इंसान नहीं हैं, हम लोग परिंदे हैं, परिंदे। हाँ हाँ, परिंदों को हिम्मत से काम लेनी होती है, हम डर कर जिंदगी नहीं जी सकते, हमें जिंदगी में अगर आगे बढ़ना है तो डर को सबसे पहले ख़त्म करना होगा।
इस तरह ranochidiya अपने बच्चों के साथ दोबारा से हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लग जाती है।
Subscribe.